आज की वीडियो आपको बहुत पसंद आएगी क्योंकि आज के मिस्टिका लैंड के सफर पर हम आपको 90's के उस गोल्डन एरा में ले जाएंगे जब TV का जम कर क्रेज था और देखने को हमारे पास 100 चैनल नहीं सिर्फ एक दूर दर्शन हुआ करता था लेकिन उससे पहले चै इस एड को यादगार बनाने में काम्याब रहे हैं कोई हैरानी की बात नहीं है कि निर्मा बाथिंग सोग की ये एड TV पर कई साल चली थी क्या रंग खिला क्या रूप सजा मैंने ही नहीं दुनिया ने कहा नमबर टू बच्पन में जहां हम स्कूल जाने से दूर भागते थे आज वो ही स्कूल के दिन हमें कितने प्यारे लगते हैं स्कूल का नया साल शुरू होने से पहले नया यूनिफॉर्म नया बैग नया शूज लेते थे इन सब छोटी चीजों को भी खरीदने का एक अलग एक्साइटमेंट रहता था एक्शन शूज का ये एड देखकर अगर आपने भी स्कूल में एक्शन शूज खरीदे हैं तो इस वीडियो को एक लाइक टोब बनता है नमबर त्री दोस्तों फेवी कुईक जब मार्केट में आई थी तब इसने अपनी फ़नी एड कैमपेंट के जरीए खूब नाम कमाया था क्या आपको ये एड याद है ये को उसला पिच्चे के पढ़ने है ना मैं बच्चपन में ये देखकर बहुत अस्ता था सिर्फ ये नहीं और कई फेवी कॉल की एड स्वी बहुत ज़ादा मज़ेदार होती थी जैसे की ये मैं जानू के हूँ है करूँ छे कर तल दू जो कोई मैं जानू के हूँ है करूँ छे कर तल दू जो कोई अने थार्यू जोने ए बुर थाशे मन के चित माना होई हो जिरे जिरे धार्यू धणी नू थाए आब दू आब दू धार्यू धणी नू थाए हो जिरे जिरे कर तल दू जो कोई इसके अलावा हमाम का ये एड भी हम सब की यादों में पसा हुआ है मैं हूना उसकी सुरक्षा के लिए आपकी तो सबसे पहले ये हो गई हाथ की सुरक्षा और ये देख रूकी हमाम में तुलसीद, नीम, पुदीना और नीवू के कुदरती गुण हैं इसलिए हमाम है कोरी तरह सुरक्षी मामी चोटो कहता है तुम कितनी अच्छी हो कितनी? वाता नहीं बताया रहाची, रहाची सुरक्षा का प्यारा बंधन हमा दोस्तो पारले जी दुनिया का सबसे ज़ादा बिकने वाला बिस्कित है इसकी पैकेजिंग और टेस सालों से नहीं बदला हाँ पर ये पारले जी गर्ल जरूर बदल गई है आज कल तो इसकी एड देखने को नहीं मिलती चाहत अपनी यही है जी अपनी भी जार भरी शक्पी भरी भरसे से पारले जी नमबर सेवेन डाबरलाल दंत पंचिन का ये आड याद है अपको बच्चो ये है हमारे दातों की बनावत दातों और मसूडों को ठीक से साफ न करने से इसका असर पूरे शरीर पर होता है इन्हें स्वंस्त और मजबूत रखने के लिए हमें सुभा शाम दातों की सफाई करनी चाहिए जाजू तुम्हारे दात तो मूतियों जैसे चमक रहा है क्यों ना हो मास्टर जी मैं डाबर का लाल दंत मंजन जो इस्तिमाल करता हूँ लेकिन मास्टर जी आपके दाल डाबर का लाल दंत मंजन ये बहुत ही अच्छा है मास्टर जी तुमने कहा था न अब मैं भी डाबर का लाल दंत मंजन इस्तिमाल करूंगा नमबर एट ये अगली एड आपके चेरे पर जरूर मुस्कुराहट लाएगी इस एड में हमें अमूल और उससे बने अलग-अलग प्रोडक्स के बारे में बेहतरीन सौंग के जरीए बताया गया है बार बारा मैने है त्यों हाथ सुनो सुनो रे गूत कसा गर पेता जाए कंगन सोने की खनकाए सुनो द्वार पेशनाई नमबर नाइन हमें कुछ नहीं चाहिए हम इतना चाहते हैं कि आप बारातियों का स्वागत पान पराग सकीजिए ओ पान पराग हमें क्या मालूम आप भी पान पराग के शोकिन है ये लिजिए पान पराग पान पराग अगर आपने ये स्लोगन पहले कभी नहीं सुना है तो इस एड को देखिए खाओ गगण रहो मगण पहले भोचन फिर भजन पहले मंगनी फिर लगन सठक सित आराम आपके भोजन की तारीफ का राज, गगन बनस्पति एसी ही एक और एड है निर्मा वाशिंग सोप की ये एड ओहो दीपीकागी, आई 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 ये, लीजिये आपका सब सामान तहिया ये नहीं, वो निर्मा सूपा नेली दुदरजिन ठिकिया लेकिन आप तो वो हमेशा महंगी वाली ठिकिया लेती थी, जब वही महंगे दामो वाली क्वालिटी, वही सफेदी, वही जाग, कम दामो में मिले, तो कहीं ये क्यों ले, वो न ले मान गए, किसे? आपकी पार्खी नजर और निर्मा सूपर दोनों को अब निर्मा सूपर धुलाई का सूपर दाम, दाम इस अगली एड में देखिए कैसे शाहिद कपूर और आईशा टाकिया, as a child actor, बच्चों को अपनी हाइट बढ़ाने के लिए कॉम प्लाइन पीने की सला देते थे क्या आपने बच्च्पन में कभी किसी को खुद को कॉम प्लाइन बॉय कहते हुए सुना है? खैर वीको टर्माटिक भी दूर दर्शन पर एडवर्टाइज करने वाला पुराना ब्रैंड है वीको डब्लू एसो क्रीम की ये एड तो हियादी होगे आपको बढ़े नाजों से पाले हमारी बनो तुझे धुल्हन बनाए दे प्यारी बनो तुझको हल्वी का उप्रिटन लगाए सकिया तेरी काया को पंचर बनाए सकिया देखो चंदन सी आर चंदन सी बहे के हमारी बनो रूब खुल्दन सादम के तेरा प्यारी बनो ये रूप ये मिखार सद्यों से आयूरवैदिक आउशद विज्ञान इसका आधार रहा है केली मुहासे और जाईयां दूर कर चेहरे पर एक नई आभा जगाती है वेको टर्मरिक आयूरवैदिक क्रीम नमबर फोटीन उज्ञाला की ये एड ने भी टीवी पर खूब नाम कमाया चार बुदोवाला आया नया उज्ञाला आया नया उज्ञाला चार बुदोवाला I'm sure इन पुराने आर्ट्स को देखकर आप जैसे किसी टाइम मशीन में पीछे चले गए होगे तो अगर आपने इन्जॉई की है आज की हमारी ये वीडियो और चाहते हैं इसका दूसरा पार्ट तो इससे जादा से जादा लाइक करें टागेट रखते हैं एक जार लाइक्स का और अगर आप भी 90s किट हैं तो हमें कमेंड में जरूर बताएं कि बचपन में आपकी फेबरेट एड कौन सी हुआ करती थी इस वीडियो को अपने बचपन के दोस्तों के साथ शेयर करें अपनी पुरानी यादें ताजा कीजिए हमारी अगली वीडियो तक स्टे होम, स्टे सेफ अब हमें दीजिए जासत आपका बहुत-बहुत शुक्रिया